एक दिन मैंने अपने आहते में एक छोटा सा शाप रेंगते देखा वह धीरे धीरे रंग रहा था मुझको देखते ही वह भागा और बही पर पड़े हुए नारियल के एक खोल में गुश कर छिप गया मैंने पत्तर का एक टुक्रा उठाया और उसे नारियल के खोल का मुझ बंद कर दिया उसे लेकर मैं नानी के पास दोरे गया मैंने कहा नानी देखो मैंने साप पकड़ा है नानी चीक उठी साप वह इतना घबरा गई कि लगी जोड जोड से चीखने पुकारने नाना ने सुना तो अंदर दोरे आए जब उन्हें पता चला कि नारियल की खोल के अंदर साप है तो उन्होंने मेरे हाथ से उसे छीन कर दूर फेक दिया नना साप बाहर निकल आया और रेंगता हुआ पास के जारी में गायब हो गया नाना ने मुझसे कहा खबरदार फिर कभी साप के पास मत जाना साप बहुत खतरनाक होता है